अगर आपके वीडियो से background noise निकालना चाहत है तो इस वीडियो को एंद तक देखें Hey guys, welcome to the tutorial. आप देख सकते हो कि मैं अभी Audacity करके जो software है उसके अंदर हूँ और उसमें मैंने एक video import किया है तो Audacity में background noise निकालने के लिए सबसे best और easy और free टेखनीक है तो since Audacity एक free tool है तो आप यहाँ पर easily noise editing, audio editing कर सकते हो तो सबसे पहले यह जो हमारा audio file है यह हमारे YouTube intro वाली video का audio file है तो आप जाके उस video में जाके clarity देख सकते हो कि इतना clear है voice तो पहले मैं आपको यह voice सुना देता हूँ कि इसमें starting में मैंने static record किया है ताकि मुझे surround के जो noise है वो मैं capture कर पाऊं उसके बाद यहां से देखो मेरा voice over चालो होता है तो make sure कि आप जब recording करोगे तो सबसे पहले एक दो तीन सेगेंड के लिए starting में static मतलब कुछ बोलियो मत और सिफ play होने दीज़े आउडियो को तो इससे क्या होता है कि background के जितने भी noise रहेंगे आपके वीडियो में audio में तो पुरे starting में record हो जाएंगे तो हम लोग इसको use करेंगे background noise निकालने के लिए तो पहले यह audio देख लो और सुन लो अगर आप आपके यूटूब वीडियो के लिए intro बनाना चाहते है without editing और कुछ software के तो इस वीडियो को end तक लिए तो यह था हमारा पिछले वाले वीडियो का intro जो हमने एक voice over निकाला था तो आप सुन सकते हो कि starting में जो बारिश की जैसे आवा जा रही है इतम noise है तो अब हम लोग क्या करेंगे इसको निकालने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहले क्या करेंगे तो इसमें क्या करूंगा सबसे पहले मैं इसको select करूंगा और इसको select करने के बाद मैं effects में जाओंगा तो effects में यह सब option मिलेंगे तो यहाँ पे noise reduction करके option है तो यह select करो यह select करने के बाद यहाँ पे आपको दो steps दिखेंगे स्टेप फान और एक स्टेप टू तो स्टेप टू में जो है यह नॉइस रेटक्शन का डेसिबल लेज़ सेंसिटिविटी और फ्रिक्वेंसी इसे जाथा चेंज मत करो इसे यही वैल्यू पर रहने दो क्योंकि अगर तोड़ा भी नॉइस नहीं रहेगा यह जो है यह फैक् के बाद बर्स आपको यह करना है कि get noise profile प्लिक करना है noise profile प्लिक करने के बाद आपको क्या करना है ctrl-a करो और पूरा audio फाइल सेल्ट करो उसके बाद office effects में जाओ और repeat noise reduction क्लियो इसके बाद जो है आप देख सकते एक waveform कम हो गया स्टार्टिंग में से अभी हम audio play करके दिखते अगर आप आपके यूटूब वीडियो के लिए intro बनाना चाते है without editing और कुछ software के तो इस वीडियो को इंट तक देगे तो आप देख सकते हो कि काफी reduce हो गया है noise audio से तो यह one of the best technique है noise reduction के लिए इससे भी आगे advanced technique है एक और noise निकालने के लिए बट यह एक simple और beginner level technique है जो electricity टूल का लिए नीचे description में दे दिया है तो आप आपसे free के लिए download कर सकते हो यह open source tool है और noise reduction कर सकते हो तो अगर आपने यह वीडियो यहां तक देखा है तो एक like जरूर करना और अच्छा लगे तो subscribe भी करना और ऐसे वीडियो के लिए मिलते है अगले वीडियो में तब त